उल्टा चोर, चोकिजार को दाटे चोटी-मुटी शिटायं के रहने के बाद भी सभी राजनीतिक दल चुनाव आयो की निर्वयों को मान करके चल रहे क्या हम उसको भी बर्बाद करके रहेंगे हम आज उसको भरबाद करने में लगे हुई है क्या हम उसकी दिशा में भी कुछ सोच सकते हैं क्या सच बोलते हैं पब्लिक मिटिंग में भी सच बोलते हैं जन्व सभा में भी सच बोलते हैं लोग सभा में भी सच आज हमारे परगे जी बता रहे थे कि मोदी जी जो बाहर पब्लिक में बोलते हैं राश्पती जी ने वही बात सदन में भी कशी है मतलब यह सीत्य हो गया कि सच्छी बोलने वालों को भाट दूसरा बोलना अंदर अलग बोलना था नहीं जो सच बोलता है वह बार भी भोई बोलता है अंदर भी भोई मैं आपका बहुत आभारी हूं कि आपने इस बात को रेजिस्टर किया कि हम सच बोलते हैं पब्लिक मीटिंग में भी सच बोलते हैं जन्व सभा में भी सच बोलते हैं लोग सभा में भी सच और प्रधान मंत्री भी सच बोलता है राश्पती जी सच बोलते हैं अब आपकी मु आपकी सच सुनने की आदत ही चली गई है आपने का मोदी संसाओं को खतम करदा है बरबाद करदा है हमारी आए कहा कहावत है उल्टा चोर चोकेजार को दाते आप जड़ा पताईए मुझे लगता है विचार करने के अवसेक्टना है देश मैं आपात काल थोपा कंगरेस में लेकिन कहते हैं मोदी बरबाद कररा है कि सेना को अप्पानिस किया कंगरेस में कहते हैं मोदी बरबाद कर रहा है कि देज के सेना जैक्ष को गुंडा कहा कहते हैं कि करने वाले कौन दो कहते हैं कहानिया घड़ी जाती है तक्सा पलट करने की और कितना बड़ा हिंदुस्तान की सेना की जटकों कितना बड़ा जाओ आपको मालूम नहीं है आपने हफ्ते दो हफ्ते साएफ राजने कि खंभी होगी लेकिन ये जो आपने पाप किया है मैं समता हूं हमारी सेना के दिनों पर जो गाव लगा है भारत की सेना सफ्टा पलट करने का काम करें आजहांदी की इतने सानों में अच्छे दीन आये हो, बुरे दीन आये हो, बीक प्रधान मंत्री रहो, बीक गॉवर्मेंट रही हो, एक सरकार रही हो, मिली जुनी सरकार, कभी देश की सेना ने सब पाप नहीं किया, हम ये बाते कहते हैं, जस अपनी राजनिती के लिए, और इसलिए, और मैं मानता हूँ कि बहुत दुड़ा किया हम लोगों ने, हमें जिम्मेबारिक लोग है, और सासन में बैठे लोगों के द्वारा इस प्रकार की बाते हो, और आप कहें कि हम समस्ताओं को बरबाद करने में लगे हुए हैं, चुनाव आयोग, इस देश सा चुनाव आयोग विश्व के लिए ग चल रहे हैं, क्या हम उसको भी बरबाद करके रहेंगे, हम आज उस पर बरबाद करने में लगे हुए हैं, क्या हम उसकी दिशा में भी कुछ सोच सकते हैं, क्या, उसी प्रकार से, अपनी विफलता, EVM पर, अपनी विफलता, मैं तो हरानो, देश बजेट की चर्चा करता है और यह इविएम करो न रहे है, किसनी आफ इत्ने दरे हुए, क्या फोकर क्या है आप लोगों को नाएपालिका को, कॉंग्रेस धमकाती है, मैं जिस परकार के नेराओं को, कॉंग्रेस जूणे हुए लोग जिस परकार से बयान भाजी कर रहा है पहले कभी नहीं हुआ अच्छा हो बुरा हो लेकिन उसका सम्मान इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इस इंस्टिटूशन आखी बचानी पड़ेगी लेकिन हम हमें पसंद ना हो लिए कुछ भी बोनते हैं कुछ भी बुर्वान हैं कुछ भी निखवाद हैं आप पूरी यह कॉंग्रेस पॉर्टी जिसने योजना आयो को प्लानिंग कमिशन को जोकरों का समू कहा था मालू मैंने किसने कहा था आज आप प्लानिंग कमिशन के इतने गीद गा रहे थे उसी प्लानिंग कमिशन को आपके गृत्प्रवर प्रहान मंत्री ने जोकरों का समू कहा था इंस्टिटुशन का सम्मान एक शब्द पकड़ लिया और तकी बागी की अपना तो कारोबार देखो जरा तिन सो सपन का दुरुपियों सो बार करीब करीब सो बार आपने किया चुनी हुई सरकारों को आपने परखास कर दिया और स्रीमति इंद्रा गांदी ने अकेली ने पचास बार किया उसका उप्योगा पचास बार सरकारों को गिराया और ये जोहजार उन्नी किस सिट के अनिवर्सेली ही आप करें जबाँ मैं केरल के मित्रों को कहना चाहता हूँ केरल को 59 में जम नहर जी प्रिणान मंत्री थे और इंद्रा जी कॉंग्रेस के दिखा थी तो केरल गें पताने क्या देखा क्या क्या पाया क्या सुना आते ही केरल की कॉमिनिस्टों की चुनी हुई सरकार को परखास कर दिया यह 2019 एनिवर्सेली आप समस्वाओं का मान सम्मान की बाते करते हो किस प्रकार से आपने देश के साथ आपने NTR के साथ क्या किया आपने MDR के साथ क्या किया इतना ही नहीं आपने मंत्री मंदल के निरनाएश केबिनेट का डिसीजन प्रेस कंफर्स में जाकर कैसे साथ है कौन्सी सेंटीटी कौन्सी संसाओं का सम्मान और इसलिए खिर्पा करके मोधी पर उंगली उठाने से पहले यह आपको पता होना चाहिए आपकी चार उंगली आपके तरव होती है